श्री नाथ जी गुरु जी को Alakh Aadesh, माँ भगवती को Alakh Aadesh, रांची वाले Bhairava बाबा को Alakh Aadesh. इस वीक मैंने काफ़ी ऐसे वीडियोस बनाए जो कि ऑन डिमांड थे, मतलब ऐसी साधनाएं जो आप लोगों को चाहिए। तो एक sadhna बार बार लोग व्हाट्सअप और यूट्यूब पे मांग रहे हैं। अच्छा, ये sadhna क्या है? इनको लोगों का भविष्य जानना है या फिर किसी को देख करके उनके भूत भविष्य वर्तमान का पता लगाना है। देखो, इसका दो तरीका होता है, ठीक है। जो इसका पहला और आसान तरीका है वो है कोल्ड रीडिंग का। आप गूगल करना कोल्ड रीडिंग, आप बहुत लोगों के पास जाओगे तो वो आप लोगों को बहुत तरह की बातें बताते हैं, जैसे कि आपके घर के एक दीवार का रंग नीला है और उसी कमरे से समस्या शुरू हो रही है, आपके लेफ्ट लेफ्ट पैर में कुछ दिन पहले पीड़ा थी, आपके पेट में कुछ दिन पहले दर्द था, आपका काम नहीं बन रहा है, अंत में जाके आपका काम रुक जाता है, ठीक है। तो ऐसी जो चीज़ें होती है ना, ये जनरल है, हर इंसान के लाइफ में ऐसा होता है। वो मैंने आपको एक वीडियो में समझाया था कि जो पावर ऑफ अट्रैक्शन है उसके चलते कैसे काम रुकता है। मतलब किसी भी अगर पॉजिटिव चीज़ को आप सोचते हैं तो उसको आप उसमें जितना भी इफ एंड बट लग सकता है कि अरे मुझे ये कलम खरीदना है, लेकिन हो सकता है मैं लेट हो जाऊँ, हो सकता है मेरे पास पैसे ना रहे तो मैं नहीं खरीद पाऊंगा। लेकिन जब आप कुछ नेगेटिव सोचते हो तो आप बिल्कुल ही एकाग्र चित्र मन से सोचते हो कि ये चीज़ तो गलत हो जाएगी, वो कैसे ठीक हो सकता है, ऐसा कोई नहीं सोचते। तो ये जो फ्लक्चुएशन ऑफ थॉट होता है, इसी के चलते किसी भी अच्छे काम में रुकावट आती है, ठीक है। अब आते हैं फ्यूचर पे। देखो, क्लियर कट बात बता रहा हूँ, <clears throat> फ्यूचर कोई नहीं बता सकता, मतलब डिस्टेंट फ्यूचर, दूर का फ्यूचर। अभी क्या होने वाला है, मान के चलो दो दिन बाद, तीन दिन बाद, चार दिन बाद, ऐसा लोग बता सकते हैं। उसके आगे का परमेंटेशन कॉम्बिनेशन आपको बताया जा सकता है कि ऐसा आपके साथ हो सकता है, अगर आप ऐसा कीजिएगा तो आप बच सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये तय नहीं होता है कि आपके साथ यही होगा। इसीलिए गीता में प्रभु ने कहा, कर्म करो, फल की चिंता मत करो, क्योंकि ना कर्म तुम्हारे हाथ में है ना फल तुम्हारे हाथ में है, ठीक है। देखो, जब इंसान पैदा होता है ना, तो वो सिर्फ एक चीज तय करके आता है, और वो तय करके आता है अपनी, मतलब वो किस गर्भ में या किस माँ के यहाँ पैदा लेगा, उससे उसको जो कर्म काटना है इस जीवन में, वो कर्म तय हो जाता है। आप समझ रहे हो बात को?
तो अगर कोई आपको फ्यूचर बताता है तो भगवान को भी फ्यूचर नहीं पता है। हर लाइफ में, हर सिचुएशन में आपके लाइफ में बहुत सारे ऑप्शन देते हैं आपके कर्म। आप, आपने जिस कर्म को चुना, बाकी दो कर्म रह गए, वो भी आपको किसी ना किसी जीवन में पूरे करने हैं। मतलब हर तरीके का कर्म आपको करके देखना होता है। लेकिन ये जो डिस्टेंट फ्यूचर है, किसी का पास्ट और किसी का प्रेजेंट जानने का दो sadhna होता है। उसमें एक है, जैसे बहुत लोग कर्ण पिचासनी sadhna करते हैं। कर्ण पिचासनी sadhna नहीं करनी चाहिए। क्यों नहीं करनी चाहिए कर्ण पिचासनी sadhna? क्योंकि वो प्रेत योनि की है और वो हमेशा आपके ऊपर सवार रहेगी, आप, आप में से बदबू आती रहेगी, वो हमेशा बोलते रहती है। तो कर्ण पिचासनी sadhna में देखा देखा गया है कि साधक जो होते हैं वो पागल हो जाते हैं। तो कर्ण पिचासनी का देव रूप है वा, वार्ताली sadhna, ठीक है। तो वार्ताली sadhna का क्या खासियत है कि वो भी कर्ण पिचासनी की तरह ही आप जब बुलाओगे तो सामने वाले के विषय में बताएगी या आपका जो भी सवाल है उसका जवाब देगी। लेकिन जो प्लस पॉइंट है वार्ताली में, जब आप बुलाते हैं तभी आती है। दूसरा उनका उनका देवगुण है। दूसरी एक sadhna है किसी को देख करके उसका भूत भविष्य बताने का, उसको कहते हैं पंचांगुली sadhna. पंचांगुली sadhna सुबह सुबह झूठे मुंह किया जाता है। ये sadhna आप कर लेते हैं तो आपके आसपास कोई भी हो तो आपके मन में उसका वाइब्रेशंस आने लगता है, तो आप उसका माइंड को रीड कर सकते हो, आपको पता रहता है उसके आसपास क्या चल रहा है। ये जो दो साधनाएं हैं ये मैं यूट्यूब पे नहीं दूंगा, ठीक है, ना ही मैं ये आपको फ्री में दूंगा। उसका कारण है, आप जितनी बार पंचांगुली या वार्ताली sadhna करोगे उतना बार मुझे उसका भोग देना पड़ेगा। इसीलिए डिटेल्स में अकाउंट नंबर है, आप सब उसमें ग्यारह से इक्कीस सौ रुपये जो भी आप सक्षम हो वो डालना, और उसके बाद मुझे मैसेज करना मेरे व्हाट्सएप पे, आपको दोनों का डिटेल दूंगा। उसके बाद आप लोग बैठ के मज़े से किसी का भी भूत भविष्य और वर्तमान बताते रहना। आज के लिए इतना ही। आप सभी को Alakh Aadesh, आदेश आदेश।